The enchanted oasis. Allergic के विशाल रेगिस्तान में यात्री अक्सर एक रहस्यमय नखलिस्तान की कहानियां फुसफुसाते थे। ऐसा कहा जाता था कि जो लोग इसके झरने का पानी पीते वे भविष्य की झलक देख सकते थे। फरीद नाम के एक युवक ने जिज्ञासा और अपने भाग्य को जानने की इच्छा से प्रेरित होकर इस जादुई नखलिस्तान को खोजने के लिए यात्रा शुरू करने का फैसला किया। कई हफ्तों तक उसे कठोर हवाओं और खतरनाक रेत के टीलों का सामना करना पड़ा। फिर भी वो हिम्मत नहीं हारा। एक शाम चांद की चमक के नीचे फरीद एक हरे भरे नखलिस्तान पर आ पहुंचा। ताड़ के पेड़ धीरे धीरे हिल रहे थे और बीच में एक साफ झिलमिलाता झरना था। झरने के पास एक बूढ़ी औरत बैठी थी। आप भाग्य के पानी की तलाश कर रहे हैं, उसने कहा। फरीद ने सिर हिलाया, मैं अपना भविष्य जानना चाहता हूँ। बूढ़ी औरत ने झरने की ओर इशारा किया। आप पी सकते हैं, लेकिन याद रखें, भविष्य हमेशा बदलता रहता है, जो विकल्पों और कार्यों से आकार लेता है। फरीद ने झुककर झरने का पानी पिया। उसके मन में कल्पनाएं उमड़ पड़ी। उसने खुद को एक शक्तिशाली योद्धा, एक अमीर व्यापारी, एक प्यार करने वाला पिता और कुछ दृश्यों में रेगिस्तान में खुद को अकेला खोया हुआ देखा। अभिभूत होकर उसने बूढ़ी औरत की ओर देखा। मैं इतने सारे भविष्य क्यों देख रहा हूँ? बूढ़ी औरत ने उत्तर दिया, क्योंकि पानी केवल आपके भविष्य में होने वाले संभावनाएं दिखाता है। कुछ देर सोचने के बाद फरीद समझ जाता है कि असली जादू भविष्य जानने में नहीं बल्कि उसे अपनी मेहनत, हिम्मत और समझदारी से बनाने में है। बूढ़ी औरत को धन्यवाद देते हुए फरीद घर के लिए निकल पड़ता है।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो ऐसी अनोखी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए धन्यवाद।